Hello and welcome back to your own YouTube channel Freedom of Learning पर। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे बहुत important questions, CURRENT AFFAIRS question जो आने वाले FOOD AND SUPPLY EXAM में बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। तो आज का वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। आज का मैं वीडियो हिंदी में करूंगा यानी आ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बोल रहा था कि नेपाली समझने में डिफ़िकल्टी हो रहा है, तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए मैंने आज का वीडियो हिंदी में करने का निश्चय किया है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और जो नेपाली स्पीकिंग पीपल है वो तो हिंदी समझ ही जाएगा, तो आइए मैं भी बीच में नेपाली का यूज़ भी कर सकता हूँ, तो आप लोग भी ज़रा समझने का कोशिश करिएगा, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS क्वेश्चन जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस रहेगा आज हम उसी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं क्लास को। नाउ फर्स्ट क्वेश्चन, आप फर्स्ट क्वेश्चन नहीं, यहाँ पर मैंने पूरा डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। देखिए ये नया स्कीम है जो WEST BENGAL गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च किया गया है और ये स्कीम का इम्पोर्टेंस क्या है देखिए। Yoga Shree scheme for S C S T students launched in West Bengal. और ये स्कीम के बारे में थोड़ा ब्रीफ जानकारी रखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अंदर से क्वेश्चन बन सकता है। तो देखिए ये स्कीम एक्चुअली क्या है। देखिए West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee launched a new social welfare scheme. ये सोशल वेलफेयर स्कीम है, इसका नाम योगाश्री रखा गया है। ये ऑफर करता है free training for S C and S T students those are preparing for competitive examinations. यानी कि आप लोग भी अगर S C S C category से बिलोंग करते हो और आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो ये स्कीम का लाभ उठा के आप भी अच्छा सा कोचिंग ले सकते हो, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट देखते हैं, 50 centers across the state will provide free training specially for government job and civil services aspirants, bolstering equal opportunity efforts. यानी कि अभी जो भी since the time of since the time of inception of constitution of India, SC और एसटी को बहुत ही इम्पोर्टेंट कैटेगरी में रखा गया है, उन लोगों का बहुत ही देखभाल कर रहा है गवर्नमेंट। और इसी के मद्देनज़र रखते हुए हुए एससी और एसटी जो भी पिछड़े हुए वर्ग है उन लोगों को लिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर इक्वल अपॉर्चुनिटी, यानी कि जो और दूसरे कैटेगरी के लोग हैं सोसाइटी में, जैसे उन लोग को एडवांटेज मिल रहा है वैसे एडवांटेज देने के लिए उन लोगों को भी आगे लाने के लिए ये गवर्नमेंट जॉब के लिए उन्होंने ये 50 सेंटर्स ओपन किया है और यो ये योगाश्री स्कीम उसी के लिए है। तो आइए शुरू देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड को।
सो नेक्स्ट स्लाइड में है इधर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, यहाँ से कोई क्वेश्चन बन सकता है आपका। Former Kolkata CP Rajiv Kumar appointed as new Bengal DGP. और डीजीपी का फुल फॉर्म क्या है? Director general of police. Okay, अभी देखते हैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल में। IPS officer Rajiv Kumar has been appointed as the new Director General of Police for West Bengal, succeeding Manoj Malaviya. ये भी बन सकता है, जो अभी फिलहाल बना है राजीव कुमार ने किसको सक्सीड किया बोल के भी क्वेश्चन आ सकता है, तो उस वक्त आपको लिखना होगा Manoj Malaviya who retired recently. Okay, Kumar previously served as the chief of Kolkata police. Okay, CP जो इधर लिखा हुआ था इसका फुल फॉर्म है chief of Kolkata police, Bidhannagar police and also led the CID and STF. Okay, next, Uh, in 2019, CM Mamata Banerjee held a protest when a Central Bureau of Investigation team sought to question Kumar over an alleged chit fund scam. और जो 2019 में एक चिट फंड स्कैम हुआ था उस वक्त सीबीआई ने जस्ट कोशिश किया था कुमार को इंटरोगेट करने के लिए, लेकिन उस टाइम सीएम ममता बनर्जी ने उसको अपोज किया था। आ, उनके हक के लिए सीएम ममता बनर्जी खड़ी हुई थी। ओके, सो नेक्स्ट देखते हैं स्लाइड को। नाउ <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है 100%। See, Garba dance included in UNESCO's intangible cultural heritage list. और जो गरबा डांस है गुजरात का उसको एक यूनेस्को इंटेंजिबल कल्चरल लिस्ट के अंडर रखा गया है। ये बहुत ही प्राउड मोमेंट है इंडिया के लिए, क्योंकि इंडिया का जो फोक डांसेस है उनको रिकॉग्निशन अभी मिलना स्टार्ट हो गया है। तो धीरे धीरे करके और सारे डांस फोक डांसेस भी इंक्लूड होगा। तो आइए देखते हैं इसके बारे में। UNESCO has approved UNESCO has approved uh, the inclusion of Gujarat's traditional Garba dance in its representative list of the intangible cultural heritage of humanity. Okay, उसको intangible category में रखा गया है। Next, India had nominated Garba performed across Gujarat and in many other parts of the country during the Navratri festival for inclusion in the list. Okay, Garba dance included की किया गया है और इंडिया की तरफ से भी गरबा डांस को ही भेजा गया था, ठीक है। और स्पेशली ये गरबा डांस कब किया जाता है? ये नवरात्रि के टाइम में किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखते हैं स्लाइड में क्या है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। Indian social activist Nikhil Dey, Indian social activist जिसका नाम है Nikhil Dey has been recognized as the international anti corruption champion. उनको इंटरनेशनल एंटी करप्शन चैंपियन से रिकॉग्नाइज किया गया है। किसको? निखिल दे को। By whom? By the US State Department for his dedicated efforts against corruption in government welfare programs in India. जो भी इंडिया में गवर्नमेंट वेलफेयर प्रोग्राम्स चलाया जाता है उन प्रोग्राम्स को उन्होंने अच्छी तरीके से फॉलो अप किया और उसमें हुआ होने वाला जो करप्शंस वगैरह है उसको हाईलाइट किया है। तो उसी को, उसी के लिए निखिल दे को यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने anti international anti corruption champion से नवाजा गया है। ठीक है, Dey's work has led to significant anti-corruption and transparency reforms in India, particularly in Rajasthan. और उन्होंने कौन से इंडिया के स्टेट में बहुत एक्टिवली काम किया था? राजस्थान में, और यही वजह से उनको ये सम्मान मिला है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट अभी <clears throat> एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से है, इधर देखिए, Taylor Swift named the magazine's person of the year. और टेलर स्विफ्ट को क्या मिला है 2023 में? Magazine person of the year मिला है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Taylor Swift has capped off a stellar 2023 by being named Time magazine's person of the year. ये टाइटल मिलना बहुत बड़ी बात है सेलिब्रिटी यानी कि कोई, कोई भी पर्सन के लिए, तो टेलर स्विफ्ट को ये मिला है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इंटरनेशनल अरीना से। ओके, नेक्स्ट देखती है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप हाईलाइट करके रखिएगा। Cambodia's Angkor Wat became the eighth wonder of the world. अभी तक हम लोग के पास था seven wonder of the world, लेकिन अभी अंकोर वाट का जो कंबोडिया का अंकोर वाट टेम्पल है उसको भी अभी क्या कर दिया गया है, eight wonder of the world में इंक्लूड कर दिया गया है। तो देखते हैं, Angkor Wat in the heart of Cambodia has uh, beaten Pompeii in Italy to become the eighth wonder of the world. Okay, built in the 12th century by King Suryavarman II, Angkor Wat was originally dedicated to the Hindu deity Vishnu, but over time it transformed into a Buddhist temple. Actually ये बना था हिंदू, हिंदू गॉड विष्णु के लिए, जिसको बनाया गया था किंग सूर्यवर्मन टू ने, लेकिन आ, अभी चलते चलते क्या हो गया, अभी with the passage of time it has become a Buddhist temple. Okay, next, next है आपका Michael Douglas honoured with Satyajit Ray Lifetime Achievement Award. Now see, renowned Hollywood actor Michael Douglas कौन है? हॉलीवुड एक्टर है एंड प्रोड्यूसर भी है वो। Okay, not only actor but he is also a producer. Michael Douglas was honoured with the prestigious Satyajit Ray Lifetime Achievement Award for Excellence in Cinema, okay, at the 54th International Film Festival, Goa.
जो गोवा में जो फिफ्टी फोर्थ इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ था, उन्हीं फेस्ट उसी फेस्टिवल में माइकल डगलस को Satyajit Ray life time achievement award से नवाजा गया था। ओके, तो ये यहाँ से दो क्वेश्चन बन सकता है। ये तो एक हो गया, Satyajit Ray life time achievement award किसको मिला है ये बोल के आएगा तो आपको माइकल डगलस कर के आना है। और यदि आएगा कि fifty fourth international film festival award कौन सा स्टेट में होस्ट किया गया था, तो ये होगा आपका गोवा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका यूपी यानी कि Uttar Pradesh won the first best state award for inland fisheries. Inland fisheries के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप में रहा 2023 में। ओके, और इनको मिला best state award for inland fisheries. Uttar Pradesh has won an award for inland fisheries plain areas के लिए and will receive it at a global fisheries conference 2023 place in Delhi on November 21st and 22, यानी कि मिल चुका है। ये रिकॉर्ड मैंने अभी निकाल के आपको दिया, लेकिन ये मिल चुका है, ये भी इम्पोर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट है आपका नेशनल मिल्क डे 2023 कब मनाया गया था? ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर। और ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर हम क्या मनाते हैं? National Milk Day. Okay, every year National Milk Day is celebrated on November 26। This year the special day falls on Sunday. इस बार हुआ था संडे को। Okay, National Milk Day commemorates the birth anniversary of Doctor Verghese Kurien, the architect of India's White Revolution. Father of White Revolution in India is known as Doctor Verghese Kurien. Okay, और ऑपरेशन फ्लड भी यही से संबंधित है। आगे मैंने पॉइंट मेंशन किया इधर। Doctor Kurien also spearheaded the White Revolution. Yes, White Revolution किस से रिलेटेड है बोल के भी क्वेश्चन आता है, तो आपको लिखना होगा White Revolution is related with the production of milk which change the milk landscape altogether. अभी वर्ल्ड में largest producer of milk India ही है। It was done through Operation Flood. और जो वाइट रेवोल्यूशन लिया था, लिया गया था, वो किसके मदद से लिया गया था, उसका कोड नेम क्या था? Operation Flood. Okay, so it was done in three phases, तीन फेजेस में इसको किया गया था। तो आज का क्वेश्चंस, आज का ये क्लास आई होप आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा। हेल्पफुल लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि मैं ऐसे वीडियो लेके आप लोगों के सामने आता रहूँ और आप लोगों को अच्छे अच्छे ज्ञान देता रहूँ। तो अपना मेहनत जारी रखिएगा। Thank you so much, thank you so.